हेलो स्टूडेंट्स, आप लोग कैसे हैं? आज मैं बात करूंगा कि आईटीआई की मार्कशीट को हम लोग कैसे डाउनलोड करते हैं, ठीक है। तो आईटीआई की मार्कशीट जब डाउनलोड करने जाते हैं स्टूडेंट्स तो कई सारी प्रॉब्लम का उनको सामना करना पड़ता है। अब ये प्रॉब्लम्स क्यों आती हैं, अब उसके बारे में बात करेंगे। तो ये जो बच्चे लोग आईटीआई की मार्कशीट डाउनलोड करना चाहते हैं उनके लिए ये वीडियो बहुत अच्छा होने वाला है। चलिए अब बात करते हैं हम लोग अपने, हम लोग क्या करेंगे, आईटीआई की मार्कशीट को कैसे डाउनलोड करेंगे, original मार्कशीट को। ओके, तो हम लोग गूगल में टाइप करेंगे आईटीआई रिजल्ट। ओके, जो आमतौर पर बच्चा जो टाइप करता है वो आईटीआई रिजल्ट करके टाइप करता है। अब जब ओपन होके नई स्क्रीन ओपन होके आएगी तो उस पर हम लोग देखेंगे किस प्रकार से हम लोग क्या निकल के आ रहा है। ओके, जिस प्रकार से आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं कि यहाँ पर स्क्रीन पर कई सारी चीज़ें ओपन होके आ गई हैं। अब बच्चे लोग क्या करते हैं, ट्रेनिंग मार्कशीट पर क्लिक करते हैं। अब क्या करेंगे, जब ट्रेनिंग मार्कशीट पर क्लिक कर देंगे तो एक नई विंडो ओपन होकर आ जाएगी और उस पर हम लोग देखेंगे क्या किस प्रकार की विंडो ओपन होगी और उस पर हम लोग क्या चीज़ इनपुट करेंगे। आपकी स्क्रीन पर इस प्रकार की एक स्क्रीन आ गई है। अब क्या करेंगे, रोल नंबर रजिस्ट्रेशन नंबर की जगह हम लोग यहाँ पर रोल नंबर या रजिस्ट्रेशन नंबर हम लोग क्लिक करेंगे या इन, इनपुट डालेंगे। मैंने रोल नंबर डाल दिया है, रजिस्ट्रेशन नंबर डाल दिया मैंने। अब बात करेंगे एग्जाम सिस्टम की। जो एग्जाम सिस्टम होगा तो वो किस प्रकार का है, एनुअल। ओके, जब मैंने एनुअल डाल दिया है, अब मैं सेलेक्ट करूँगा ईयर। अब मैं ईयर सेलेक्ट करूंगा 1 ईयर। ओके, अब मैं क्या करूंगा, सर्च के बटन दबाऊंगा। अब मैंने जैसे ही सर्च के बटन दबाया तो यहाँ पर एक रिजल्ट ओपन होके आ गया है। देख पा रहा हूँ आपकी स्क्रीन पर वैभव ओमर की है और जो कि घाटमपुर आईटीआई के हैं। चलिए, तो ये जो मार्कशीट ओपन हुई है ये original मार्कशीट नहीं है, ठीक है। अब हम लोग क्या करेंगे, देखिए अब हम लोग क्या करेंगे, हम लोग बैक जाएंगे और हम लोग गूगल में गूगल टाइप करेंगे। ओके, गूगल टाइप करने के बाद क्या करेंगे हम लोग, NCVT, NCVT MIS, NCVT MIS पर हम लोग क्लिक करेंगे। ओके, यहाँ पर MIS में क्लिक करने के बाद आप देख पा रहे हैं कि स्क्रीन पर एक नई विंडो ओपन हो जाएगी। आपकी नई विंडो ओपन हो रही है, वेरी गुड। आप लोग इसी प्रकार से वीडियो देखते रहिए। जब नई विंडो ओपन हो जाएगी तो हम लोग क्या करेंगे, ये देखिए ये विंडो ओपन हो चुकी है। अब हम लोग क्या करेंगे, ट्रेनी पर जाएंगे। ट्रेनी पर जाने पर ट्रेनी की प्रोफाइल पर क्लिक करेंगे। ओके, अब हम लोग ट्रेनी की प्रोफाइल पर क्लिक करेंगे तो क्या करेंगे, जब हम लोग रजिस्ट्रेशन नंबर इनपुट करेंगे, जब रजिस्ट्रेशन नंबर इनपुट करेंगे तो आगे के जो दो जीरो होते हैं, मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट है बच्चों, आगे के जो दो जीरो होते हैं उसको हमें क्या करना है, हमें उसको हटा देना है और उसकी जगह हमें क्या करना है, कैपिटल आर डाल देना है। ओके, अब जैसे कि जो हमारे स्टूडेंट हैं उनके फादर का नाम क्या है, गोपाल ओमर। ये मैं क्लिक कर रहा हूँ, देखिए हमको लाइव दिखा रहा हूँ आपको मैं, ठीक है। उमर मैंने क्लिक किया, मैंने इसको राइट कर दिया। अब मैं डेट ऑफ बर्थ की बात करता हूँ, तो मैं डेट, डेट ऑफ बर्थ आप लोग बच्चों इनपुट करेंगे, आप लोग जो भी डेट ऑफ बर्थ होगी आप डालेंगे उसको।
मैं डाल रहा हूँ ट्वेंटी टू जुलाई, तो जुलाई की जे यू एल ये तीन वर्ड डालेंगे आप, किसी मंथ के तीन वर्ड डालेंगे और ईयर आप पूरा लिखेंगे टू ज़ीरो ज़ीरो वन। ओके, अब मैंने क्या किया, अब ये जाऊंगा, अब यहाँ पर जो भी जो कैप्चे आ रही है कैप्चे पर क्लिक करूँगा। यहाँ पर देखिए क्या है, five seven two seven seven, ये हर बार अलग अलग मिलेगा, five seven two seven seven. Okay, अब मैं क्या करूँगा, रिमेंबर मी कर दूंगा और सबमिट कर दूंगा। आप देख पा रहे होंगे कि स्टूडेंट का जो रिजल्ट है वो ओपन हो रहा है। अब जैसे ही रिजल्ट इसका ओपन हो जाएगा, जो इसकी मार्कशीट ओपन हो जाएगी, तो उस पर हम लोग क्या करेंगे, आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे बच्चों, देखिए बच्चे की जो स्टूडेंट है उसकी मार्कशीट ओपन हो गई है। ये हमारी मार्कशीट है, ठीक है। अब क्या करेंगे, यहाँ लिख लिख के आ रहा है, यहाँ पर ये जो बटन आ रही है मार्कशीट की, मार्कशीट की और ये सर्टिफिकेट की। ओके, तो मार्कशीट पर हम लोग क्लिक करेंगे तो यहाँ पर एक मार्कशीट स्टूडेंट की ओपन होके आएगी। आप देख पा रहे होंगे कि बच्चे की जो स्टूडेंट की मार्कशीट है वो डाउनलोड करने का ऑप्शन आ गया है। अब मैं डाउनलोड कर लूँगा, यहाँ पर डिटेल्स दिखा रहा है। अब मैं डिटेल्स पर क्लिक करूँगा तो यहाँ पर डाउनलोड हो जाएगी। मैंने पहले से डाउनलोड करके रखा हुआ है स्टूडेंट की मार्कशीट को। अब मैं इसको ओपन कर लूँगा। आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर कि स्टूडेंट की जो मार्कशीट है वो ओपन हो चुकी है, जिस पर आपका बार कोड लिखा हुआ है, स्टूडेंट के नंबर है, यहाँ पर साइन है कंट्रोल ऑफ एग्जामिनेशन के। तो आप देख पा रहे होंगे कि स्टूडेंट की मार्कशीट ओपन हो चुकी है। अब हम बैक जाएंगे, अब हम बात करेंगे प्रिंट अप्लिक प्रिंट सर्टिफिकेट की। जो सर्टिफिकेट जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, क्योंकि बच्चों को सर्टिफिकेट डाउनलोड करना नहीं आता है, इस प्रकार से यहाँ पर हम लोग क्लिक करेंगे तो देख पा रहे होंगे यहाँ पर डाउनलोड का ऑप्शन आ जाएगा। डाउनलोड का ऑप्शन आ गया है। यहाँ पर स्टूडेंट की स्टूडेंट की जो सर्टिफिकेट है वो डाउनलोड हो रहा है। मैंने पहले से डाउनलोड कर रखा हुआ है और यहाँ पर डाउनलोड हो भी गया है। और इसको हम लोग क्लिक करेंगे, ये आपकी आपके सामने जो सर्टिफिकेट है, जो original सर्टिफिकेट है वो डाउनलोड हो जाएगा। यहाँ पर इसे देखिए प्रमाण संख्या नंबर भी लिखा हुआ है। ये original सर्टिफिकेट वैभव उमर की डाउनलोड हो गई है। यहाँ पर साइन है परीक्षा नियंत्रक के, ये देखिए यहाँ पर पूरा सब कुछ यहाँ पर डाउनलोड हो गया है। तो ये था हमारा किस प्रकार से आईटीआई की original marksheet को हम लोग डाउनलोड करते हैं। ओके, और मेरे वीडियोस को देखने के लिए, क्योंकि मैं और अपडेट लेके आता रहूँगा, तो मेरे साथ बने रहिए और मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you so much.